हेलो दोस्तों ms mathematics में आप सभी का स्वागत है। मैं सोनू गुप्ता आपके सामने बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर, कर पाते हैं इसको हम लोग देखते हैं। The diameter of a metallic sphere is six centimetre. It is melted and drawn into a wire having diameter of the cross section as 0.4 centimetre. Find the length of the wire in metre हमें बताना है। ठीक है, मेटेलिक स्फीयर था उसका diameter दे रखा है तो रेडियस हो जाएगा तीन सेंटीमीटर। उसके बाद वायर है उसका क्रॉस सेक्शन क्रॉस सेक्शन का जो diameter दे रखा है वो 0.4 दे रखा है, इसको हम रेडियस लिख सकते हैं 0.2 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर कहते हैं कि हमें लेंथ बताना है तो हम लोग वॉल्यूम का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। स्फीयर का वॉल्यूम बराबर होता है four by three pi r cube, तो कैपिटल आर इसको हम मान सकते हैं। ठीक है, इज इक्वल टू हो जाएगा। अब ये हो गया जो वायर है वो सिलेंड्रिकल शेप में होता है तो उसका वॉल्यूम का फॉर्मूला होगा पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच, जो एच होगा वही लेंथ ऑफ द वायर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि पाई से पाई ये कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा आसानी के लिए इधर आर स्क्वायर है इधर आर क्यूब है, तो हम लोग क्या करेंगे दोनों तरफ स्मॉल आर से मल्टीप्लाई करेंगे। अब क्यों करेंगे समझ में आ जाएगा आगे। Small r into four upon three हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा इंटू आर क्यूब, और इधर हो जाएगा आर क्यूब इंटू एच। ठीक है, आर क्यूब को इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा r into four upon three into r upon r का होल क्यूब हो जाएगा इज इक्वल टू एच। ये आसान हो जाएगा, कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। अब इस आर का मान है zero point two, small r हम लोग जीरो पॉइंट टू माने हैं और कैपिटल आर को माने हैं थ्री सेंटीमीटर। ठीक है, इंटू फोर अपॉन थ्री हो जाएगा, इंटू यहाँ पर हो जाएगा capital R three upon small r zero point two का cube is equal to H. यहाँ पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ जीरो बैठेगा तो ये पंद्रह बार में कट जाएगा, यहाँ भी पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ जीरो बैठेगा तो ये पंद्रह बार में कट जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे दोस्तों क्या होगा कि चार बटे में पंद्रह होगा, इंटू में ये पंद्रह बचा है और क्यूब है तो पंद्रह गुने पंद्रह गुने पंद्रह होगा बराबर एच होगा, पंद्रह से पंद्रह एक कैंसिल हो गया, पंद्रह का गुणा हो जाएगा तो दो सौ पच्चीस हो जाएगा, दो सौ पच्चीस का गुणा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा नौ सौ सेंटीमीटर। एच का जो वैल्यू है यानी लेंथ जो है वो नौ सौ सेंटीमीटर आया है, जबकि हमको मीटर में बताना है तो हम लोग कितना से भाग करेंगे तो सौ से भाग करेंगे, दो से दो जीरो कट जाएगा, बचेगा कितना नौ मीटर बचेगा। तो जो लेंथ ऑफ वायर पूछ रहा था हमसे, जो लेंथ ऑफ वायर होगा वो नौ मीटर होगा, तो यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आशा करते हैं आपको सॉल्यूशन बिल्कुल समझ में आएगा। धन्यवाद।